अगर कहीं देखने को मिलती है तो इसी दो परिवारों के बीच उस केमिश्टी को पूरे देश ने और हम सब ने देखा है सातियों असी में जब पहली बार कमल नाज जी चुनाओ लड़े तो इंद्रा जी ने आम सबा में ये भावना व्यक्त की कि ये मेरा तीसरा बेटा है कमल नाज जी के लिए तीसरे बेटे की एक संग्यादी उस से आगे बढ़कर इस 45 साल की यात्रा में राजनिति की यात्रा में कमल नाज जी की पिछले साथ साल से वो मध्यप्रदेश की कांग्रेस पार्टी के मुख्या के तोर पे हम सब कांग्रेस के कारी करताओं के साथ कंधे से कंधा मिलाकर हर परिस्तिती में सुख में अच्छे में और बुरे में पूरी द्रड़ता से कांग्रेस के विचार को आत्मसाथ करके विपक्ष की भूमी का निभाते हुए निडरता से अपना कारी करते रहें सांथियों मुझे ग्या थे वो पल वो समय जब सिंधिया जी ने कांग्रेस पार्टी को के सरकार गिराई थी तब भी कांग्रेस का एक एक कारी करता कमल नाज जी के विचार और उनके नेतरुत के नीचे खड़ा था एक एक उस समय मेरे जैसे कई परिवार के सांथी हर तरीके से कंधे से कंधा मिला कर कमल नाज जी के विचार को आत्मसाथ कर रहे थे कांग्रेस के विचार को आत्मसाथ कर रहे थे अन्तो गत्वा मैं आप सबसे अन्रोद करना चाहता हूँ जो खबरे हैं निराधार है कोई किसी प्रकार की वो भावना कभी सपने में आप सोच सकते हो कि इंद्रा जी का तीसरा बेटा कांग्रेस छोड़ सकता है कभी सपने में भी ये विचार आ सकता है कि अभी दो महिने पहले जिनके नेत्रोत में हमने चुनाव लड़ाए कि कांग्रेस का कारी करता अपनी जा आप सोच सकते हैं कि जब सिंद्या जी जा रहे थे सरकार गिरा रहे थे तब हमारे जैसे लोग कुलिस के और उनके गुंडो के डंडे खा रहे थे कबला जी को मुख्य मंत्री बनाने के लिए जगे जगे वह हमें छोड़के जा सकते कांग्रेस पार्टी को छोड़के जा सकते हैं मैं फिर से जैसा की अफवाएं हैं राज सबा का चुनाव में अशोक सिंग जी का नाम कांग्रेस पार्टी में आधरणी कमल नाज जी ने प्रस्तावित किया था और उसी के आधार पर हम सब विधायकों ने भी किया था हमारे पूरे नेत्रत ने एक साथ मिलके किया था और सर्व सम्मती से अशोक सिंग जी को राज सबा भेजा गिया और यही कारण है कि वो एक मात्र कांग्रेस के उम्मिदवार आप सब के बीच में है तो मैं फिर से ये खबरे निराधार है और मैं मानता हूं कांग्रेस का एक एक कारी करता जो विपक्ष की भूमी का हमें निभाने को लेकर जनता का जनादेश मिला है उसमें द्रड़ता से लगेंगे बहुत जल्दी मेरी कमलाजी से आज सुबह भी बात हुई कल रात को भी हुई और जो मैं बाते आप से कर रहा हूं मैं मानता हूं कि उस कांग्रेस के प्राचीन विचार धारा के इतियास क मद्दे नजर कर रहा हूं जिसको कमलाजी ने आत्मसाथ किया